So hi guys, welcome to our channel Mathematics Zone, solution of finding mathematics. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो नए मेथड की, जिससे हम Particular Integral फाइंड कर पाएंगे। तो Particular Integral फाइंड करने के लिए दो नए मेथड कौन कौन है? Method Of Variation Of Parameters and method of undetermined coefficient. तो Method Of Variation Of Parameters तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि ये हमारा सिलेबस में भी है। Method of undetermined coefficient हमारे सिलेबस में है, लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, प्रीवियस के तरह ही है, कुछ अप्लाई करके लगा लेना है इसमें, ठीक है। इसमें एजम्पशन ज़्यादा है, Method Of undetermined coefficient में एजम्पशन ज़्यादा है। तो सबसे पहले बात करेंगे Method Of Variation of Variation Of Parameters की। तो सबसे पहले इसकी यूज के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 27 13.2 का जो किए थे, बहुत लॉन्ग प्रोसीजर था। अगर हम लोग चाहें तो उसको एक शॉर्ट प्रोसीजर में कर सकते हैं, जो Method Of Variation Of Parameter से कर सकते हैं अप्लाई करके। वैसा लॉन्ग प्रोसीजर नहीं फॉलो करेंगे और Method Of Variation Of Parameter से सॉल्व कर लेंगे। तो चलो शुरू करते हैं Method Of Variation Of Parameters। तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो देखो यहाँ कि ये मेथड क्या क्वाइट जनरल है, मतलब ये General method है और अप्लाई होता है उस टाइप के क्वेश्चन जिसका फॉर्म क्या होता है, y double dash plus p y dash plus q y equal to x. इस टाइप के इक्वेशन में ये लगता है। समझ में आया होगा बात, जिसमें पी और क्यू क्या है, फंक्शन ऑफ एक्स है, ठीक है। तो इसका पी आई बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, minus y one integration of y two into x, x क्या है, ये वाला पार्ट एक्स है, एक्स बाई डब्लू, डब्लू आगे देखेंगे क्या होता है, into d x plus y two integration of y one x W D x. ये होता है हमारा फॉर्मूला। फॉर्मूला आप कॉपी में लिख लो और आगे देखो कि ये सब क्या है और कैसे करेंगे हम इसका सॉल्व। तो सबसे पहले फॉर्मूला आप कॉपी में लिख लो, वीडियो पॉज करके लिख लिया होगा आप लोगों ने फॉर्मूला। चलो आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या इक्वेशन वन इसको देख लो, ये इक्वेशन वन है ये वाला। तो चलो आगे चलते हैं। तो देखो इसका पी आई क्या हो जाएगा इक्वेशन वन का, इक्वेशन वन जो था y double dash plus p y dash plus q y equal to x था, इसका पी आई क्या हो जाएगा Particular Integral minus y one integration of y two x ये होगा, plus y two integration of y one x by W. तो यहाँ पर देखो Complementary function में जो हम निकालते हैं solution c y one plus c y two, c y one मतलब सी टू वाई टू जो निकालते हैं हम लोग सॉल्यूशन, तो वाई वन वाई टू हम वहीं से लेंगे। तो पहला पार्ट हमारा वाई वन कहलाएगा Complementary function का, पहला पार्ट क्या कहलाएगा वाई वन कहलाएगा, और दूसरा पार्ट क्या कहलाएगा वाई टू कहलाएगा। तो वहाँ से वाई वन वाई टू ले लेंगे। और आती है डब्ल्यू की बात, तो डब्ल्यू क्या है, W equal to y one into y two dash minus y two into y one dash. तो वाई वन वाई टू कहाँ से आ रहा है, पहले Complementary function से। तो हमारा काम क्या है, सबसे पहले स्टेप वन क्या रहेगा, सबसे पहले Complementary function फाइंड करें गिवन इक्वेशन का, उसके बाद हम क्या करें y one y two discuss करें, जज करें कि कौन होगा। उसके बाद क्या करेंगे W equal to y one into y two dash minus y two into y one dash, ये करके हम डब्ल्यू निकालेंगे और इस फॉर्मूला में पी आई के फॉर्मूला में हम सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा पी आई निकल जाएगा आसानी से।
क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे तब आसानी से और अच्छे समझ में आ जाएगा। ये बात इतना ध्यान में रखना है। चलो वाई वाई वन और y two dash minus y two और वाई वन डैश कैसे निकालना है, चलो आगे और देखते हैं इसके बारे में विस्तारित रूप से। तो डब्लू होता क्या है, W generally y one in y one y two और वाई वन डैश और वाई टू डैश, ठीक है। ये क्या है, एक डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिखा हुआ है। तो आपको Complementary function से वाई वन वाई टू मिल जाएगा, उसको आप डिफ्रेंशिएट करके क्या y one y dash y one dash और वाई टू डैश करके लिख सकते हो आप लोग। ये लिख लेना है आप लोगों को और क्या बैठा देना है, उसके बाद सॉल्व कर लेना है। जो आंसर आएगा तो इंटीग्रेशन का फॉर्मूला में जो उसमें बैठा देंगे और आसानी से हमें निकल जाएगा। तो देखो स्टेप्स क्या क्या है, एक बार स्टेप्स लिख लो, ठीक है, कॉपी में। स्टेप वन, एक बार स्टेप वन लिखो। स्टेप वन, स्टेप वन क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम गिवन इक्वेशन में से Complementary function निकालेंगे। Complementary function find, find complementary function करेंगे। स्टेप टू क्या हो जाएगा हमारा, स्टेप टू हो जाएगा Complementary function फाइंड करने के बाद उसमें से वाई वन पहला वाला को वाई वन मानेंगे फर्स्ट वाला को, और दूसरा वाला क्या करेंगे वाई टू मानेंगे, मान लेंगे, और उसका क्या करेंगे वाई वन डैश मतलब उसका डिफ्रेंशिएशन दोनों का निकाल लेंगे, निकाल लिए फाइंड, ये भी कर लेंगे हम लोग दोनों, ठीक है, ये तो कर लिए इतना दोनों हम लोग। स्टेप थ्री क्या करेंगे, जो हमारा पी आई का गिवन फार्मूला है उसमें हम क्या करेंगे बैठा देंगे सबको, और पी आई हमारा निकल जाएगा, और उसके बाद P I plus C F हमारा क्या हो जाएगा टोटली आंसर हो जाएगा। तो सब स्टेप क्लियर है। आप अपनी भाषा में लिख लेना, मैंने जो स्टेप समझाना था समझा दिया, कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मैं स्टेप बाय एक पीडीएफ अटैच कर दूंगा इसमें क्या क्या करना है इसमें, ठीक है। चलो बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन की तरफ और समझते हैं कि ये होता क्या आखिर। देखो क्वेश्चन दिया हुआ है Method Of Variation, इसको क्या एग्जांपल समझते हैं। तो use the method of variation of parameters d two y by d x square plus four y equal to tan two x, ठीक है। तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर जो फॉर्म है, यहाँ पर पी की वैल्यू क्या है, जीरो है according to the form. Form क्या था, वाई डबल डैश, एक मिनट रुक जाना थोड़ा सा, हाँ देखो वाई डबल डैश था प्लस पी वाई डैश था plus Q y equal to x था ना। तो यहाँ पर क्या पी तो जीरो है और क्यू क्या है, फंक्शन ऑफ एक्स नहीं, एक कांस्टेंट है, है ना। तो वही है, वही उसी को हमको ट्रीट करना है। और आंसर निकालने के लिए हम क्या करना है, सबसे पहले Complementary function निकालना है। तो Complementary function निकालना तो बहुत आसान है, ये तो आप भी जानते हो। सबसे पहले क्या करना है, राइट हैंड साइड को जो है, लेफ्ट हैंड साइड को जो है उसको क्या operator D के फॉर्म में लिखना है। तो operator D का फॉर्म क्या आ जाएगा, d square plus four into y equal to tan two x. ये होगा कि नहीं होगा, सोचो होगा ना ये। क्या है कि आप लोगों ने, अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा इन चीज़ों को Complementary function के बारे में, तब तो ये आसानी से आपका सॉल्व हो जाएगा। तो देखो d two four d square plus four equal into y, ये क्या होगा टेन टू एक्स। और इसका क्या ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखेंगे, m equal to m square plus four equal to zero कर देंगे और उससे इक्वेट करेंगे उसका रूट्स।
चलो देखते हैं। यहाँ पर देखो सबसे पहले <clears throat> Complementary function यहाँ थोड़ा शॉर्ट में दिया हुआ है तो प्लस माइनस टू आई निकला है, ठीक है? D square equal to four D I D क्या था? D equal to plus minus two इसका ऑक्सिलरी इक्वेशन हो जाएगा। M square plus four equal to zero ठीक है? M square plus four equal to zero m equal to plus minus two i ये हो जाएगा हमारा एम रूट्स हो गया रूट हमारा क्या है? इमेजिनरी है। तो हम क्या करेंगे? E to the power alpha x और c one cos beta x plus c two sine beta x करेंगे। देखो यहाँ पर अल्फ़ा क्या होगा? अल्फ़ा यहाँ पर है ज़ीरो और बीटा की वैल्यू क्या है? टू है। तो वही बैठाने पर हमें क्या निकलता है? ये वाला पॉइंट निकलता है। C one cos two x और c two sine two x ये हमारे पास निकल गया। अब इसमें से वाई वन होगा ये वाला पार्ट, ये होगा वाई वन और ये क्या होगा? वाई टू हो जाएगा। यहाँ तक तो आपको क्लियर होगा। और हमने आपको बताया था पीछे, थोड़ा सा पीछे प्रीवियसली थोड़ा सा बताया था कि वाई वन और वाई टू निकालने के बाद हम क्या उससे डब्लू निकाल सकते हैं। तो वाई वन वाई टू निकालने के बाद आप क्या कर लो, आप उसका वाई वन डैश मतलब डिफ्रेंशिएशन करके वाई वन डैश निकाल लो और वाई टू का डिफ्रेंशिएशन करके वाई टू डैश निकाल लो। ठीक है, निकाल लिया। तो यहाँ पर देखो cos x cos two x का डिफ्रेंशिएशन क्या आ जाएगा? टू साइन टू एक्स हो जाएगा minus two sine two x हो जाएगा। साइन टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा? टू कॉस टू एक्स हो जाएगा। ये तो क्लियर है। उसके बाद डिटरमिनेंट का फॉर्मूला क्या है? इसको इससे मल्टीप्लाई करके, इसको इससे मल्टीप्लाई करके क्या माइनस करना है। डिटरमिनेंट के बारे में आप जानते हो क्योंकि आप ये क्लास ट्वेल्व में आपने अच्छे तरीका से पढ़ा होगा। ये तो क्लियर है। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा आप लोगों को, है ना? तो चलो आगे सॉल्व करते हैं हम लोग। आगे देखो क्या होगा? पी आई इक्वल टू ये फॉर्मूला बैठा था। P I equal to minus y one integration of y two x by w d x plus y two integration of y one x by w into d x ये हमने कर दिया। अब देखो बैठा है। वाई वन क्या था हमारा? माइनस कॉस टू एक्स था तो कॉस टू एक्स बैठा है। और वाई टू क्या था? साइन टू एक्स था साइन टू एक्स बैठा है। और एक्स क्या था? टेन टू एक्स था। तो उसको बैठाने के बाद हम क्या हो गया यहाँ पर? से sine two x into tan two x अब हम तो क्या करेंगे? टेन टू एक्स को तोड़ेंगे। Sine x by sine two x by cos two x में तोड़ लेंगे। तो देखो इसमें क्या आ जाता है? Sec two x minus cos two x आ जाता है। ये हो जाता है। और यहाँ देखो cos two x into tan two x एक कॉस तो कर यहाँ साइन टू एक्स ही सिर्फ़ बचेगा। बाहर में जो कॉस टू एक्स है, वो तो कॉस टू एक्स ही रहेगा। यहाँ पर थोड़ा सा खाली चेंज आ जाएगा, बस यही ध्यान में रखना। तो साइन टू एक्स और टेन टू एक्स टूट गया, क्या हो गया? Sec two x minus cos two x into d x हो गया। क्लियर है? और वन बाई टू हम क्या कर लिए यहाँ से? कॉमन लिए थे। यहाँ से वन बाई टू कॉमन लिए, यहाँ से वन बाई टू कॉमन ले लिए थे। ठीक? तो वन बाई टू कॉमन ले लिए थे। अब देखो क्या होगा यहाँ पर। तो सेक टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? Log mod sec x plus tan x तो यहाँ सेक टू एक्स है तो टू क्या आ जाएगा? टू का जो एक्स का जो कोएफिशिएंट है वो क्या नीचे आ जाएगा? तो टू बाहर आएगा तो माइनस वन बाई फोर हो जाएगा। ठीक है? और जो साइन टू एक्स है वो क्या हो जाएगा? साइन टू एक्स का कॉस टू एक्स का यहाँ देखो, क्या हो जाएगा? कॉस टू एक्स का जो इंटीग्रेशन हो जाता है वो क्या होता है? Sine two x by two तो यहाँ वन बाई फोर हो जाएगा, यहाँ भी वन बाई फोर हो जाएगा। साइन टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या होता है? Minus cos two x by two integration वाला फॉर्मूला सब है, आप लगा के आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो हमारा पी आई क्या निकल गया? One by four cos two x log mod log mod sec two x plus tan two x ये निकला और ये हमारा टोटल सॉल्यूशन हो गया।
यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। सब्सक्राइब करो चैनल का अगर चैनल पर नए हो, और बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलते रहे। और कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। Thank you.